हेलो फ्रेंड्स, मैं सत्यजीत गायकवाड़ आपके लिए लेकर आया हूँ एक और नई video. इस video में हम सीखेंगे real numbers, real numbers practice set 2.4 and 2.5 also, जो कि छोटे-छोटे हैं, इसीलिए दोनों प्रैक्टिस सेट एक ही video में सीखने वाले हैं। ये वाला real numbers का पार्ट 4 है, चौथा video है। अगर आपने पहले तीन video नहीं देखे तो जल्दी से जाकर पहले वो video देख लीजिए। आज हमारा टॉपिक है rationalization of the denominator and absolute value. ये दो टॉपिक आज हम सीखने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, India's first social e learning platform यानी कि नून एकेडमी इज here. क्या है नून एकेडमी? नून एकेडमी यहाँ पर आपको मिलने वाली है class 9 से लेकर क्लास 12 तक की पूरी की पूरी लाइव क्लासेस। जी हाँ, daily free live classes till exam are done, free notes at the end of class, MCQ and preparatory sessions, MHCET और NEET and other competitive guidance आपको मिलने वाली है, अनलिमिटेड doubt clearing session आपको मिलने वाला है। ये पूरी की पूरी बातें आपको मिलने वाली है बिल्कुल ही free, only on Noon Academy app. तो जल्दी से जाइए, डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से नून एकेडमी ऐप डाउनलोड कीजिए और फ्री क्लासेस का मजा लीजिए। चलिए video की शुरुआत करते हैं। आज हम सीखने वाले हैं binomial quadratic surd. Rationalization of denominator में हमारा पहला टॉपिक है, पहला पॉइंट है binomial quadratic surd. Binomial quadratic surd किसे कहते हैं? अब बाइनोमियल देखेंगे आप, यहाँ पर यहाँ पर दो सर्ड दी गई है जो कि दो, दो टर्म है, under root five plus under root three और उसके बाद three by four plus under root five are the binomial quadratic form. Binomial यानी क्या, या वहाँ पर दो टर्म होगी, देयर आर टू टर्म्स, और जो टर्म्स प्लस या माइनस साइन से सेपरेट की गई होंगी उन्हें हम बाइनोमियल सर्ड कहेंगे। ये देखिए यहाँ पर भी दो टर्म्स है, वो माइनस साइन निगेटिव साइन से सेपरेट की गई है, यानी कि ये भी बाइनोमियल सर्ड है। ऐसे कुछ बाइनोमियल सर्ड यहाँ दी गई है। और उसके बाद एक बात आपको ध्यान में रखना है कि कोई भी बाइनोमियल सर्ड अगर ये, ये देखो under root a plus under root b, ये इरेशनल नंबर्स है, ये क्या है, इरेशनल नंबर्स। उसे अगर हमने मल्टीप्लाई किया under root a minus under root b से, इस ब्रैकेट को ये वाले ब्रैकेट से मल्टीप्लाई किया तो क्या होगा, हमें मालूम है, we know that a plus b multiply by a minus b, इसका रिजल्ट क्या आता है, इसका रिजल्ट तो हमें मालूम है, इसका रिजल्ट है a square minus b square. तो यहाँ पर under root a plus under root b and multiply by under root a minus under root b, तो इसका रिजल्ट क्या आएगा, under root a square minus under root b square. Root और स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा यहाँ पर भी, और उसका रिजल्ट क्या आएगा, ए माइनस बी। तो ये कुछ हमें ध्यान में रखना है। ये इरेशनल नंबर जो था उसका हमने क्या किया यहाँ पर, रैशनलाइजेशन किया, ये आगे हमें देखना है। आगे देखेंगे, आगे देखना है रैशनलाइजेशन ऑफ द denominator. अभी अभी जो हमने सीखा रैशनलाइजेशन, देखिए अब यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया गया है।
Rationalize the denominator one by under root five minus under root three. एकदम ईजी, बहुत ही आसान सवाल है। क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ हमें एक बात का ध्यान रखना है, जो हमें बाइनोमियल सर्ड दी गई है उसका एग्जैक्टली साइन, एक टर्म का साइन चेंज करके हमें यहाँ पर सिर्फ लिखना है, मल्टीप्लाई करना है। क्या करना है, simply one by one by root five minus root three is equal to, we know that अगर किसी भी हमने फ्रैक्शन को सपोज यहाँ पर देखिए टू बाई थ्री है, इज इक्वल टू हम उसे मल्टीप्लाई कर सकते हैं किसी भी नंबर से, multiply by two multiply by two, तो वो फ्रैक्शन जो है वो चेंज नहीं होगा, मतलब इक्विवेलेंट फ्रैक्शन रहेगा। टू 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 ज़ा फोर अपॉन थ्री टू ज़ा सिक्स, यानी कि टू टू ज़ा फोर एंड टू थ्री ज़ा सिक्स, वैल्यू तो सेम रहेगी। मतलब इसे क्या करेंगे हम, मल्टीप्लाई करेंगे। क्या करना है, इस टर्म को मल्टीप्लाई करना है under root five minus under root three को, जो denominator है उसे मल्टीप्लाई करना है अंडर रूट फाइव, यहाँ पर माइनस है तो इधर प्लस ले लेंगे, प्लस अंडर रूट थ्री। अगर मल्टीप्लाई denominator को मल्टीप्लाई किया तो न्यूमरेटर को भी मल्टीप्लाई करना है। यहाँ पे किससे मल्टीप्लाई करना है, multiply by same same term, same under root five plus under root three. तो अब यहाँ पर क्या होगा, वन वन से मल्टीप्लाई किया तो वैल्यू कोई चेंज नहीं होगी, वही सेम वैल्यू रिपीट आ जाएगी यहाँ पर नीचे under root five plus under root three. Okay, और इधर क्या होगा, जो अभी अभी हमने देखा अंडर रूट, देखिए a plus b and multiply by a minus b, तो इसका रिजल्ट क्या आएगा, a square minus b square. तो सिंपली हम ऐसे लिख देंगे under root five square minus under root three square. Okay, तो यहाँ पर कुछ इस तरह से हमने लिख दिया। तो ऊपर की वैल्यू तो चेंज नहीं होगी, न्यूमरेटर की वैल्यू चेंज नहीं होगी, under root five plus under root three आ जाएगा। और नीचे क्या आ जाएगा, five under root five square, under root और स्क्वायर कट हो जाएगा, फाइव एज इट इज रहेगा, माइनस यहाँ पर भी सेम अंडर रूट और स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, थ्री एज इट इज रहेगा। तो अब लास्ट वैल्यू क्या आ गई हमारी, under root five plus under root three upon five minus three two. तो ये हो गया rationalization ऑफ denominator. Denominator अब यहाँ पर है टू, जो कि ये रैशनलाइज denominator है। अब क्या हुआ, हमारा आंसर करना क्या था, रैशनलाइज करना था। तो हमने क्या किया, यहाँ पर अंडर रूट, जो अंडर रूट में वैल्यू थी denominator की, वो यहाँ पर अब क्या हो गई, टू हो गई, मतलब रैशनल वैल्यू हमें वहाँ पर मिल गई। तो कुछ इस तरह से ये वाले क्वेश्चन सॉल्व करना होता है, जो कि बहुत से बच्चों को मुश्किल लगता है, लेकिन बहुत ही ईजी है। आपको सिर्फ इतना ध्यान में रखना है कि ये वाली जो वैल्यू है उसमें सिर्फ और सिर्फ साइन चेंज करके, माइनस है तो प्लस करना है, प्लस है तो माइनस करना है, और उससे मल्टीप्लाई करना है सेम टर्म से, न्यूमरेटर और denominator दोनों को। ओके, आई होप ये एग्जाम्पल आपको समझ में आ गया होगा। आगे, आगे देखेंगे, आगे हमें practice set 2.4 देखना है। क्या है practice set 2.4, उसमें तीन क्वेश्चन दिए गए हैं। पहला क्वेश्चन है मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई करना है, उसमें तीन क्वेश्चन दिए गए हैं। क्या करना है, ये under root three multiply by under root seven minus under root three करना है। तो देखिए यहाँ पर कुछ इस तरह से करेंगे, under root three multiply by under root seven minus under root three is equal to, expand करेंगे, एक्सपांड करने बाद में क्या मिलेगा रिजल्ट देखिए। तो यहाँ पर अंडर रूट थ्री, पहले तो मल्टीप्लाई करना है अंडर रूट सेवन को, under root three multiply by under root seven, उसके बाद निगेटिव साइन दोनों के बीच में रखना है, फिर से एक बार अंडर रूट थ्री से मल्टीप्लाई करना है अंडर रूट थ्री को, under root three multiply by under root three. तो यह कुछ इस तरह से पहले हमने वो डिस्ट्रीब्यूट कर दिया और उसके बाद under root three into under root seven under root twenty one minus under root three into under root three, तो root three root three cancel हो जाएगा। मतलब सपोज आपने ऐसे लिखा कुछ तो भी, सपोज अंडर रूट नाइन आ जाएगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो नाइन का रूट क्या हुआ, नाइन का रूट हुआ थ्री, मतलब ये कुछ इस तरह से आया। लेकिन हमने पहले जो अंडर रूट है वो अंडर रूट बाद में लिखना है, जो इंटीजर है वो पहले लिखना है, कुछ इस तरीके से under minus under root three minus three minus sorry उसके बाद प्लस आ जाएगा minus three plus under root twenty one, कुछ इस तरीके से ये वाला आंसर हमें लिखना है, क्योंकि जो इंटीजर है वो इंटीजर हमेशा पहली स्टार्टिंग में लिखना है। ओके, तो ये वाला एग्जाम्पल हो गया फर्स्ट। सेकंड एग्जाम्पल भी कुछ इस तरीके से हमें सॉल्व करना है। देखिए सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, अंडर रूट टू से मल्टीप्लाई करना है इन दोनों को। क्या है अंडर रूट फाइव, एग्जाम्पल क्या है under root five minus under root seven, multiply करना है, multiply under root two is equal to, पहले तो अंडर रूट टू से मल्टीप्लाई करेंगे अंडर रूट फाइव को, under root two multiply by under root five, उसके बाद माइनस साइन है, माइनस अंडर रूट टू फिर से एक बार multiply by under root seven. अब फाइव टू ज़ा टेन, अंडर रूट टेन आ जाएगा यहाँ पर, माइनस यहाँ पर क्या आ जाएगा under root two into under root seven, तो सेवन टू ज़ा फोर्टीन, अंडर रूट फोर्टीन। तो कुछ इस प्रकार से हम ये एग्जाम्पल सॉल्व कर सकते हैं। अब इसे सिंपलेस्ट फॉर्म में भी आप लिख सकते हैं, अंडर रूट टेन जो है, जी नहीं सिंपलेस्ट फॉर्म में नहीं है, ऑलरेडी सिंपलेस्ट फॉर्म में है, तो अगर सिंपलेस्ट फॉर्म में कर सकते हैं तो करना चाहिए। ओके, उसके बाद एग्जाम्पल थर्ड यहाँ पर दिया गया है, थर्ड वाला example three under root two, three under root two minus under root three multiply by multiply by four under root three minus under root two. अब ये वाला ज़्यादा मुश्किल तो नहीं है, लेकिन थोड़े से एक दो स्टेप्स बढ़ जाएगी इसमें। पहले तो मल्टीप्लाई करना है थ्री अंडर रूट टू से दोनों नंबर्स को, ये दोनों टर्म्स को। Okay, three under root two multiply by four under root three minus three under root two multiply by three under root two multiply by under root three under root two multiply by under root two. तो ये वाला दो स्टेप्स यहाँ पर हमने कंप्लीट कर दी। उसके बाद क्या करना है, माइनस अंडर रूट थ्री लेना है, minus under root three multiply by four root three, four root three, फिर से एक बार minus under root three multiply by minus under root two. देखिए कुछ इस तरीके से।
क्या करना है, पहले तो इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन एक दो, ये यहाँ पर एक दो, और बाद में इन दोनों का ये यहाँ पर, तो कुछ इस तरीके से पहले तो लिख के लेना है। उसके बाद थ्री फोर ज़ा twelve, under root two into under root three, two three ज़ा सिक्स, अंडर रूट सिक्स। उसके बाद minus three as it is, under root two into under root two, under root get cancel, okay, two two ज़ा फोर, अंडर रूट फोर यानी टू, ओके। उसके बाद minus under root three into under root three, उससे पहले फोर इंटू, यहाँ पर कुछ भी नहीं है मतलब वन है, तो फोर वन ज़ा four multiply by under root three get cancel, three three ज़ा नाइन, अंडर रूट थ्री यानी थ्री। उसके बाद माइनस माइनस है तो उसको वो प्लस हो जाएगा, under root three into under root two, three two ज़ा सिक्स, अंडर रूट सिक्स। अब यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर करना है इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन और इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन और इन दोनों की एडिशन। कैसे, देखिए माइनस थ्री टू ज़ा सिक्स, माइनस फोर थ्री ज़ा twelve, minus six minus twelve, okay. उसके बाद क्या होगा, उसके बाद आएगा plus twelve under root six, उसके बाद आएगा प्लस अंडर रूट सिक्स। अब क्या करना है, माइनस सिक्स माइनस ट्वेल्व ये हो जाएगा माइनस एटीन। अब ट्वेल्व अंडर रूट सिक्स और यहाँ पर कुछ भी नहीं है तो वन है, twelve plus one thirteen, thirteen under root six हो जाएगा, प्लस थर्टीन अंडर रूट सिक्स। तो ये हो गया हमारा final answer, minus eighteen plus thirteen under root six. तो कुछ इस प्रकार से हमें ये वाले क्वेश्चंस सॉल्व करना है practice set 2.4 में। पहला क्वेश्चन तो हमने यहाँ पर कंप्लीट कर लिया, देखेंगे अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू। क्या करना है, रैशनलाइज द denominator. क्या करना है, रैशनलाइज द denominator. सिंपल है, पहला तो क्वेश्चन है, देखेंगे one upon seven plus under root seven plus under root two. क्या करना है, is equal to one upon under root seven plus under root two, दोनों को मल्टीप्लाई करना है, अंडर रूट सेवन प्लस है तो माइनस लेंगे, under root seven minus under root two. Simple एक ही बात ध्यान में रखना है, अगर denominator में प्लस है दोनों टर्म के बीच में तो हमने क्या लेना है, माइनस लेना है, ओके। तो ऊपर भी उसी टर्म से सेम मल्टीप्लाई करेंगे, under root seven minus under root two, वही बाइनोमियल लेंगे यहाँ पर, binomial surd, okay, that is equal to one से मल्टीप्लाई किया तो कोई भी फर्क नहीं आना चाहिए, मतलब एज इट इज वैल्यू रहेगी, under root seven minus under root two. और नीचे क्या होगा, दोनों का स्क्वायर हो जाएगा, seven cancel, square root cancel, यहाँ पर सेवन आ जाएगा, और यहाँ पर two cancel, under root cancel और टू आ जाएगा, दोनों के बीच में प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, that is equal to, simple ऐसे ध्यान में रखना है, under root seven minus under root two upon seven minus two five. ये हो गया हमारा फाइनल आंसर, ज़्यादा कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है। ओके, उसके बाद सेकेंड क्वेश्चन, सेकेंड क्वेश्चन कैसे करना है देखिए, three upon two root five minus three root two is equal to, अब इसी से मल्टीप्लाई करना है, किससे मल्टीप्लाई करना है, इसी नंबर से मल्टीप्लाई करना है। क्या करेंगे, three upon two root five minus three root two. Okay, तो इससे मल्टीप्लाई करना है, माइनस की जगह पे क्या लेंगे, सिर्फ प्लस लेंगे, two root five plus three root two. Okay, उसके बाद ऊपर भी उसी से मल्टीप्लाई करना है, two root five plus three root two. अब मल्टीप्लिकेशन देखिए क्या आ जाएगा, थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स रूट फाइव हो जाएगा, और थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन रूट टू हो जाएगा ऊपर न्यूमरेटर में। Denominator में क्या आएगा, denominator में आएगा ये दोनों का स्क्वायर, यानी कि टू का स्क्वायर क्या है, फोर है, multiply by root five cancel, root cancel होकर फाइव बच जाएगा यहाँ पर, माइनस प्लस माइनस हो जाएगा, और यहाँ पर थ्री का स्क्वायर क्या आ जाएगा, nine, multiply by under root cancel होकर यहाँ पर टू बच जाएगा, that is equal to six root five plus nine root two upon four five ज़ा ट्वेंटी माइनस नाइन टू ज़ा एटीन। एंड फाइनल आंसर क्या आ जाएगा, फाइनल आंसर है six under root five plus nine under root two upon upon two. Okay, ये वाला हो गया फाइनल आंसर। ज़्यादा कुछ मुश्किल सवाल नहीं है, बहुत सा आसान इजी था, ज़्यादा कुछ मुश्किल नहीं है, ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। अब इसके बाद ये वाला क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हो। ये वाला एक फोर्थ नंबर का क्वेश्चन जो है, फोर्थ नंबर का क्वेश्चन जो हम अब सॉल्व करने वाले हैं, under root five minus under root three upon under root five plus under root three, that is equal to same, ये जो प्लस है उसे माइनस से मल्टीप्लाई करना है। क्या करना है, under root five plus under root three, उसे ही under root five minus under root three से मल्टीप्लाई करना है। Under root five minus under root three upon under root five plus under root three multiply by, इसे मल्टीप्लाई करना है under root five minus under root three से, और ऊपर भी उससे ही मल्टीप्लाई करेंगे, same binomial under root five minus under root three. अब ये तो थोड़ा सा आपको मुश्किल लग रहा होगा, मुश्किल नहीं है, बहुत सा बहुत आसान है। ये दोनों सेम नंबर है, ये देखिए यहाँ पर ये दोनों सेम है, तो इसका स्क्वायर कर देंगे। क्या कर देंगे, स्क्वायर कर देंगे, under root five minus under root three whole bracket square upon, नीचे क्या है, नीचे तो सिंपल आपको करना मालूम है, अंडर रूट कैंसिल हो जाके फाइव फाइव बच जाएगा यहाँ पर, और दूसरा प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, क्या बच जाएगा, थ्री बच जाएगा, थ्री आ गया यहाँ पर, five minus three that is equal to, अब इसको एक्सपांड करना है, इसे क्या करना है, एक्सपांड, ए माइनस बी के फार्मूला से। ए माइनस बी का फार्मूला क्या है, ए स्क्वायर यानी कि under root five square minus two into A into B यानी कि under root three plus b square यानी कि अंडर रूट थ्री स्क्वायर, जो कुछ इस प्रकार हमने यहाँ पर एक्सपेंड कर दिया। फाइव माइनस थ्री क्या बचा, टू, और इसका फाइनल आंसर क्या आ जाएगा, अंडर रूट फाइव का स्क्वायर क्या है, five minus two as it is, five three ज़ा fifteen, under root fifteen plus three under root three का स्क्वायर थ्री अपॉन टू, और फाइनल आंसर क्या आ जाएगा इसका, final answer five plus three eight minus two under root fifteen upon two, और उससे भी एक फाइनल आंसर टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट, टू वन ज़ा टू, यानी कि फोर माइनस वन लिखने की ज़रूरत नहीं है, अंडर रूट फिफ्टीन लिख देंगे सिर्फ। ये हो गया फाइनल आंसर। ओके, तो कुछ इस तरीके से आप लोग यहाँ पर लिख सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं, रैशनलाइज द denominator के क्वेश्चन। ओके, ज़्यादा कुछ मुश्किल नहीं है, ज़्यादा सोचने की ज़रूरत भी नहीं है। ओके, अगला क्वेश्चन, अगला टॉपिक देखेंगे। अगला टॉपिक है absolute value. क्या है? Absolute value. अब absolute value क्या होता है? Absolute value हम किसे कहेंगे? If x is a real number then absolute value of x is its distance from zero on the number line. Absolute value यानी कि डिस्टेंस फ्रॉम जीरो। अब देखिए यहाँ पर कोई भी एक नंबर कंसिडर कर लीजिए, यहाँ पर है जीरो, इधर वन टू, यहाँ पर माइनस वन माइनस टू। अब सपोज यहाँ पर ये वाला नंबर जो है इसका डिस्टेंस कितना है, वन यूनिट, यानी कि इसकी absolute value वन। ये वाला डिस्टेंस कितना है, टू तक, दो यूनिट डिस्टेंस है, यानी absolute value टू। अब यहाँ पर ये माइनस वन अगर आपको दिख रहा होगा तो यहाँ पर इस नंबर शायद माइनस वन होगा, लेकिन इसका डिस्टेंस तो पॉजिटिव आएगा ना, मतलब इसकी absolute value प्लस वन आ जाएगी। मतलब absolute value can not be negative, absolute value कभी भी निगेटिव नहीं हो सकती, जो कि हम इस तरीके से लिखते हैं in, in mod x, mod of x इसे हम कहेंगे, क्या कहेंगे, and read as absolute value और मॉडुलस ऑफ एक्स, शॉर्ट में मॉड ऑफ एक्स कहेंगे। क्या कहेंगे, मॉड ऑफ एक्स। सपोज आपको यहाँ पर देखने को मिलता होगा मॉड ऑफ एक्स, यानी कि सपोज देखिए mod of two is equal to two and mod of minus two is also equal to two. Mod यानी absolute value. Absolute value किसी भी नंबर की हमेशा जो मॉड के बाहर जब हमने उसे निकाला तो absolute value क्या आएगी, पॉजिटिव आएगी हमेशा, वही वैल्यू लेकिन पॉजिटिव वैल्यू। ओके, तो अब अभी हम ये फाइंड द वैल्यूज का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे practice set 2.5। पहला क्वेश्चन है फिफ्टीन माइनस टू। पहला क्वेश्चन क्या है, मॉड ऑफ फिफ्टीन माइनस टू। अब इसे पहले तो सॉल्व करना है, is equal to mod of fifteen minus two कितना आएगा, thirteen, mod of thirteen. अब थर्टीन का मॉड कितना, थर्टीन। ओके, दूसरी बात, second question, mod of four minus nine, mod of four minus nine is equal to mod of four minus nine कितना आया, माइनस फाइव। लेकिन माइनस फाइव का मॉड निकलने के बाद क्या होगा, प्लस फाइव हो जाएगा। मॉड्यूलस वैल्यू यानी कि absolute value क्या आएगी, माइनस फाइव की फाइव आ जाएगी। तीसरा वाला क्वेश्चन क्या है, mod of seven multiply by mod of four. Multiply करने से पहले मॉड निकालना पड़ेगा, यानी कि seven into four that is equal to twenty eight. कुछ इस तरीके से ये वाले क्वेश्चन सॉल्व करना है। एकदम आसान क्वेश्चन है, ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, solve three x minus five is equal to one. अब यहाँ पे थोड़ा सा एक बात जो मैं बोलूँगा वो ध्यान में रखना है, three x minus five is equal to one, mod, mod value तो वन है, अगर मॉड नहीं होता तो प्लस वन भी हो सकती है और माइनस वन भी हो सकती है। तो हम दोनों कंडीशन यहाँ पर ट्राई करेंगे। क्या करेंगे, मॉड नहीं होगा, suppose three x minus five होगा तो ये प्लस वन भी हो सकता है और three x minus five is equal to minus one भी हो सकता है। क्यों? क्योंकि मॉडुलस वैल्यू तो पॉजिटिव आती है ये मालूम है हमें, लेकिन विदाउट मॉडुलस पॉजिटिव है या निगेटिव है ये मालूम नहीं है, तो दोनों कंडीशन ध्यान में रखेंगे। तो क्या होगा, three x is equal to one plus five that is equal to three x equal to six और एक्स इक्वल टू कितना होगा, six upon three that is equal to two, three two ज़ा सिक्स। ओके, और दूसरी वैल्यू यहाँ पर three x minus five, minus five भेज दो राइट हैंड साइड में, minus one plus five that is equal to four, three x equal to four, तो एक्स इक्वल टू कितना आएगा, फोर बाई थ्री। ये वाली आ गई दूसरी वैल्यू। तो कुछ इस तरीके से ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करना है। Seven x, seven minus two x is equal to five, क्या करना है, सेकेंड क्वेश्चन जो है seven minus two x is equal to five है, modulus of seven minus two x is equal to five. Mod निकाल देना है, मॉड निकाल के seven minus two x is equal to five और निगेटिव वैल्यू भी लेनी है seven minus two x is equal to minus five. और ये वाला क्वेश्चन जैसे सॉल्व किया उस तरीके से हमें सेकेंड वाला क्वेश्चन भी सॉल्व करना है। अब आगे एक और क्वेश्चन देखेंगे, थर्ड क्वेश्चन देखेंगे क्या है। थर्ड क्वेश्चन क्या है, eight minus x upon two, mod of eight minus x upon two is equal to five. Mod निकाल देंगे, क्या करना है, eight minus x upon two is equal to five और eight minus x upon two is equal to minus five. अब क्या करना है, जो denominator है टू वो मल्टीप्लाई हो जाएगा राइट हैंड साइड में, eight minus x is equal to five into two, और eight minus x, eight minus x is equal to minus five into two. Okay, तो क्या आ गया answer, eight minus x is equal to ten और eight minus x is equal to minus ten. उसके बाद minus x is equal to ten minus eight और minus x is equal to minus ten minus x. Final answer minus x is equal to two, x is equal to minus two. और सेकेंड, सेकेंड आंसर क्या आएगा, minus x is equal to, यहाँ पर देखिए सॉरी एट आ जाए आना था, minus x is equal to minus eighteen, तो x is equal to eighteen. कुछ इस तरीके से ये क्वेश्चन हम सॉल्व कर सकते हैं। तो ये हमें बात ध्यान में रखनी है। ओके, ज़्यादा कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ ये वाली बात आपको ध्यान में रखना है कि अगर मॉड्यूलस वैल्यू है, मॉड्यूलस निकालने के बाद दोनों ही वैल्यू हम कंसिडर कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, इक्वेशन के फॉर्म में अगर सॉल्व करना है तो दोनों वैल्यू हम कंसिडर कर सकते हैं, प्लस वन माइनस वन भी, यहाँ पर plus five minus five, plus five minus five, यहाँ पर भी plus five minus five. Okay, दोनों वैल्यू ध्यान में रखना है। कुछ इस तरीके से आपका ये वाला चैप्टर जो है real numbers, ये यहाँ पर ख़त्म होता है। अगर आपको video पसंद आए तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और कुछ अगर आपको प्रॉब्लम हो इसमें तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। चलिए मिलते हैं अगले video में। Thank you.